सलमान खान इस कारण नहीं होंगे केट्रीना कैफ और विकी कोशल की शादी में शामिल ये है उनका प्लान केट्रीना कैफ और विकी कोशल की शादी की रस्में 7 डिसंबर से शुरू है 9 डिसंबर को ये कपल शादी के बंधन में बंधेगा केट्रीना और विकी फैमिली मेंबर्स के साथ सोमवार रात को जैपूर पहुँच गए अन्य महमानों का आगमन भी जारी है ऐसे में चर्चा हो रही है कि विकी और केट्रीना की शादी में सल्मान शामिल होंगे कि सवाल इसी लिए भी उठ रहा है क्योंकि खबर है कि सल्मान की बॉडिगार्ड शेरा ने केट्रीना के वेडिंग वेन्यो की सेक्योरिटी का जिम्मा समहाला हुआ है रिपोर्ट्स के मताबिक शेरा की सेक्योरिटी कमपनी टाइगर सेक्योरिटी ही सिक्सेंस फोर्ट की सुरक्षा में है काफी दिन से ऐसी चर्चाएं थी कि सल्मान केटरीना की शादी में शामिल हो सकते हैं लेकिन हाल ही में एक इंटर्व्यू में उनकी बहन अर्पीता खान शर्मा ने साफ कह दिया था कि उन्हें या फैमिली को शादी का न्योता नहीं भेजा गया है। लेकिन अब फिर से यही सवाल उठ रहा है कि का सल्मान अपनी खास दोस्त केटरीना के शादी में शरीक होंगे तो बता दे कि ऐसार नहीं हो पाएगा। हमारे सहयोगी एटाइम्स के एक रिपोर्ट के मताबिक सल्मान का दबंग टूर शुरू हो गया है और 10 डिसमबर को वो रियाद में परफॉर्म करेंगे। इस वज़ से सल्मान अपने बॉडि गार्ड शेरा के साथ रियाद में होंगे। यहीं वज़ा है कि वो कैटरीना और विकी कॉशल की शादी में शादी में शामिल नहीं हो पा रहे। लेकिन उससे पहले हो रही अन्य रस्मों में शामिल हो सकते थे। पर ऐसा भी नहीं रिपोर्ट में आगे बताया गया कि सल्मान ने 6 डिसम्बर से टाइगर 3 की शूटिंग रेज्यूम कर दी है, फिल्म की शूटिंग से ही ब्रेक लेकर वो रियाद अपने टूर पर जाएंगे, एक सोर्स ने हमारे सहियोगी E-Times को बताया कि सल्मान बुद्धवार यानी 8 डि होने का सवाल ही पैदा नहीं होता